हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं सुमन जायसवाल आज आपका स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं BANOCIDE FORTE के बारे में। आखिर ये क्या है, किस चीज़ की दवा है, कैसे इसका उपयोग करना है, इन सारी चीज़ों की जानकारी आज हम आपको इस एक वीडियो के माध्यम से उपलब्ध कराएंगे। और जैसा कि आप जानते हैं, हमारे चैनल का हमेशा प्रयास रहता है कि आप तक हम किसी भी जानकारी को, छोटी सी छोटी जानकारी को आप तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं अपने इस चैनल के माध्यम से। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BANOCIDE FORTE के बारे में। आखिर ये BANOCIDE FORTE है क्या? तो सबसे पहले आपको बताऊं कि ये जो है BANOCIDE FORTE tablet और सिरप दोनों ही फॉर्म में मार्केट में उपलब्ध है, ठीक है। इसकी जो tablet आती है 100 mg की tablet आती है और ये tablet 30 tablet की स्ट्रिप्स होती हैं, पत्ता होता है, एक पत्ते में 30 tablet होती है। ये सिरप के फॉर्म में भी मार्केट में अवेलेबल है। इसको बनाने वाली कंपनी का नाम है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन GSK। इसके ऑल्टरनेटिव ब्रांड्स भी अवेलेबल हैं जो हम आपको आगे बताएंगे। अब देखिए, सबसे पहले बात तो मैं आपको बता दूं कि ये किस क्लास की drug है। ये एंटी हेलमिंथिक क्लास की drug है। एंटी हेलमिंथिक, हेलमिंथिक जो ये वर्ड है ये साइंटिफिक टर्म में वॉर्म्स के लिए ये टर्म दिया गया है। वॉर्म यानी कीड़ा, तो कीड़ों के लिए ये एक साइंटिफिक शब्द दिया गया है हेलमिन्थ्स, तो ये एंटी हेलमिंथिक drug है, ठीक है। अब देखिए, इसमें जो इम्पोर्टेंट केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है डाईएथाइल कार्बामाजीन। डाईएथाइल कार्बामाजीन इसमें 100 mg ये एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है, ये इसमें प्रेजेंट होता है। अब जो इम्पॉर्टेंट बात हो सकती है वो ये इसका उपयोग क्या है, तो मैं सबसे पहले बताऊं आपको इसका उपयोग है फाइलेरियासिस में। फाइलेरियासिस क्या होता है दोस्तों? फाइलेरियासिस में क्या होता है, जेनाइट, ये एक तरह की डिसफिगरिंग डिसीज डिसऑर्डर है, डिसीज है। डिसफिगरिंग क्या होता है, इसमें बॉडी का जो शेप, साइज, आकार होता है ना, ये पूरी तरह से बदल जाता है, इसलिए इसको डिसफिगर कहते हैं। क्या होता है इसमें, लिम्स के आसपास में सूजन आ जाती है और कभी-कभी जेनाइटल्स में भी सूजन आ जाती है। तो इसमें पैर जैसे आप देखेंगे कि हाथी के जैसे मोटे-मोटे पैर हो जाते हैं, इसलिए इसको elephantiasis भी कहा जाता है। तो यानी ये जो BANOCIDE FORTE है ये फाइलेरिया की बीमारी में यूज़ होते हैं। फिर आ जाते हैं हम toxocariasis. Toxocariasis दोस्तों क्या है कि ये डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को अफेक्ट करती है। ये बेसिकली जानवरों से ये बीमारी ह्यूमंस को होती है। जानवरों से कैसे होती है, देखिए ये एक विशेष प्रकार का परजीवी पैरासाइटिक वॉर्म है, परजीवी कीड़ा है, जो डॉग्स के इंटेस्टाइन्स में मिलता है, जिसको कहते हैं टॉक्सोकैरा कैनाइस, और कभी-कभी बिल्लियों में भी पाया जाता है जिसको कहते हैं टॉक्सोकैरा कैटाई। तो ये दो प्रजातियां हैं जिनसे ये बीमारी होती है toxocariasis, तो उसके लिए भी BANOCIDE FORTE का यूज़ किया जाता है। फिर आगे बढ़े, टॉपिकल यूसोनोफिलिया। टॉपिकल यूसोनोफिलिया में क्या होता है कि ट्रॉपिकल यूसोनोफिलिया को हम पहचान सकते हैं खांसी, छींक और बुखार से, ठीक। फिर आते हैं लोयासिस। लोयासिस एक ऐसी बीमारी होती है दोस्तों जिसमें आंखों में स्वेलिंग हो जाती है, आंखों के आसपास सूजन हो जाती है, और ये एक विशेष प्रकार का कीड़ा एक वॉर्म से होता है जिसका नाम है लोआ लोआ। लोआ लोआ नामक कीड़े से ये बीमारी होती है जिसको हम कहते हैं लोयासिस, है ना। तो दोस्तों ये इतनी बीमारियों के लिए एक टैबलेट उपलब्ध है BANOCIDE FORTE। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये BANOCIDE FORTE तो बना रही है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन, लेकिन इसको बनाने वाले और भी कंपनियां हैं जिसको ऑल्टरनेट ब्रांड्स कहते हैं। तो जो इसके ऑल्टरनेट ब्रांड्स हैं दोस्तों वो है हेट्राजान जिसको फाइज़र बना रही है, हेट्राजान जिसको फाइज़र बना रही है, और मायरासेक डीसी टैब जिसको बायोमेरा बायोजेनिक्स बना रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों इसके बारे में बात करती हूँ अगर, तो एक हर दवा अपनी तरीके से काम करती है। ये दवा क्या करती है, ये जो इन्फेक्शन कॉजिंग पैरासाइट होता है, जो परजीवी की वजह से जो इन्फेक्शन हो रहा है, ये उसको पूरी तरह से ख़त्म कर देती है। एक्चुअली क्या करता है ये, बेसिकली उनकी मोबिलिटी को रोकता है, और जब मोबिलिटी को रोकता है तो क्या होता है कि जो हमारे इम्यून सेल्स हैं, जो हमें रोगों से लड़ने की क्षमता प्रोवाइड करते हैं, ये इस पैरासाइट से जाके मिल जाते हैं, और जब ये वो मिल जाते हैं तो वो पूरी तरह से इस पैरासाइट्स को ख़त्म करके ही दम लेते हैं। तो और फिर आगे क्या होता है, उनका फ्यूचर में ग्रोथ को भी रोकती है ये दवा, ठीक है। यानी इमोबिलिटी कम करके इम्यून सेल को वहाँ अटैच करके पैरासाइट्स से इस पैरासाइट को पूरी तरह ख़त्म कर देते हैं, ताकि भविष्य में भी आगे कोई इससे इन्फेक्शन ना होने पाए। तो ये दवा तो इस तरह से काम करती है दोस्तों। अब आगे बढ़े, देखिए फ़ायदा अगर होता है तो नुकसान भी होता है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको फिर से याद दिलाती हूँ, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, और आपसे उम्मीद करती हूँ कि आप उस लिंक को विज़िट करेंगे और हमारे दूसरे चैनल पे भी हमें सपोर्ट करेंगे। हमारे उस चैनल को भी subscribe करना मत भूलिएगा।
अब देखिए साइड इफ़ेक्ट्स, देखिए साइड इफ़ेक्ट्स हैं तो इसके मैनेजमेंट भी है, नो डाउट मैनेज भी हो जाएगा। कौन कौन साइड इफ़ेक्ट्स है पहले वो देख लें। नौसिया, वॉमिटिंग है, उल्टी, जी मिचलाना, सिर दर्द और लैसिट्यूड। लैसिट्यूड मतलब थकान लगना, एनर्जी कम हो जाना। तो ये तो देखिए अब ये साइड इफ़ेक्ट्स है तो इसको मैनेज कैसे करेंगे दोस्तों, मैनेजमेंट भी बताती हूँ। देखिए क्या करना है, नौसिया और वॉमिटिंग जैसी स्थिति से उभरने के लिए हमेशा इस दवा को खाना खाने के बाद लेना है, ठीक है। खाना खाने के बाद लिया जाए और साथ ही साथ जब भी इस दवा को लें उसके बाद पानी की जो अमाउंट है वो अपनी बॉडी में मेंटेन रखें। पानी की मात्रा कम नहीं होनी चाहिए, जिसकी जो स्टमक डिस्कम्फर्ट वाली सिचुएशन है वो कम हो सकती है। फिर सिर दर्द है और लैसिट्यूड है, ये सिर्फ रेस्ट से जाएगी। किसी भी ऐसे काम में खुद को इंडल्ज ना करें इस दवा को लेने के बाद जिसमें बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत हो या बहुत ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़े, सिर्फ रेस्ट करें तो ये काम करती है और साइड इफ़ेक्ट्स भी मैनेज हो जाते हैं इसके आसानी से, ठीक है। अब आगे बात करते हैं जो अक्सर सवाल आता है, क्या प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में इस दवा को दिया जा सकता है? तो जवाब है नहीं। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीड में ये दवा सेफली नहीं है, सेफ नहीं है, तो इसको नहीं देना है। अच्छा, वहीं अगर बच्चों की बात करें तो बच्चों में ये दवा दी जाती है, ठीक है, पीडियाट्रिक drug है ये, पीडिया बच्चों को दी जा सकती है, लेकिन बूढ़े बुजुर्गों को भी दी जा सकती है। लेकिन जब भी दें तो इनमें डोज इनके बॉडी वेट और हाइट और एज के अकॉर्डिंग इनका डोज जो है कैलकुलेट करके डॉक्टर जो सफी, जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ drug है वो देते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं आप एक tablet लाएं और दिन में तीन बार खिला दें, नहीं, डॉक्टर से संपर्क करें, डॉक्टर इस tablet को जैसे रिकमेंड करें, सिरप रिकमेंड करें, दे सक, बच्चों में दी जाती है, इसमें कोई शक नहीं है, बूढ़ों में भी दी जाती है, कोई शक नहीं है, लेकिन डॉक्टर से सलाह लेने के बाद, क्योंकि डोज वेरी करेगी, ठीक है। अगर मैं interaction की बात करूँ अगर अब, तो interaction देखिए इस मेडिसिन का जो भी ब्लड सॉरी ब्लड प्रेशर वाली जो दवाइयाँ हैं जैसे कि बिसोप्रोलॉल और एसिटाब्यूलॉल, इसके संग इस BANOCIDE FORTE को नहीं देना है। क्यों नहीं देना है? क्योंकि ये क्या करेगी, हार्ट रेट को और कम कर देंगे, तो इन दवाइयों के संग इसको नहीं देना है। फिर वही दूसरी दवाई है एमिट्रिप्टाइलिन। एमिट्रिप्टाइलिन एक साइको एंटी साइकोटिक drug है जो दिमाग संबंधित समस्याओं में यूज़ की जाती है, तो साइकियाट्रिक drug है। तो ये क्या करेगा, अगर एमिट्रिप्टाइलिन को BANOCIDE FORTE के संग देंगे ना तो एमिट्रिप्टाइलिन का इफेक्ट कम हो जाएगा। साइकेट्रिक इलनेस में इस दवा को दी जाती है, अगर इसको BANOCIDE FORTE के संग कंबाइन करेंगे तो इस दवा का खुद का ही इफेक्ट कम हो जाएगा दोस्तों। ये ये interaction है इस दवा की। फिर आगे आते हैं अगर हमेशा सवाल होता है कितनी देर में काम करेगी, कब तक काम करेगी, दूसरी दवा कितनी देर में ले सकते हैं। देखिए, इसको बताने से पहले अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी आप तक सरल और आसान भाषा में पहुंच रही है तो हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो subscribe करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव आप मुझे दे सकते हैं। मैं अगले वीडियो में ज़रूर उसको संभालने का और सुधारने का प्रयत्न करूंगी। और अगर आप किसी विशेष जानकारी को चाहते हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं अगला वीडियो उसी जानकारी के लिए बनाऊंगी। अब देखते हैं, ये दवा जब आप लेंगे ना तो एक से दो घंटे लगते हैं इसको काम करने में, ठीक है। ये दवा एक से दो घंटों में अपना असर दिखाती है और इसका असर आठ घंटों तक, अगले आठ घंटों तक इसका असर रहता है। अब देखिए, अक्सर हमसे हो जाता है कि हम डोज स्किप हो जाते हैं, मतलब भूल जाते हैं सुबह की दवा खाना, शाम की दवा खाना। तो देखिए, ऐसा नहीं करना है आपको कि हम सुबह भूल गए, अभी दोपहर आने वाला है, एक घंटे पहले हम सुबह वाली खा लें, एक घंटे बाद हम दोपहर वाली खा लें, ऐसा नहीं करना है। अगर आपके अगली डोज का टाइम हो गया है तो आप सुबह वाली छोड़िए, आप सीधा दोपहर वाली ही खाइए। ये मत कीजिए कि एक घंटे के डिफरेंस में आप दो दवाइयाँ खा लें, ये गलती कतई ना करें। जो डोज का टाइम हो रहा है वो वाली डोज लें, अगली वाली डोज अगर छूट गई है तो इट्स ओके, उसको रहने दें अब आप, ठीक है। और अगर आपने ऐसा कर लिया है तो ओवरडोज हो सकता है। ऐसा आपने किया है तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं, सलाह मशवरा करें, क्योंकि नौसिया, वॉमिटिंग, हेडेक जैसी समस्या और गंभीर हो सकती है, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ें, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, जब भी इस दवा को लें खाने के बाद ही लें और पानी की मात्रा शरीर में कम नहीं होनी चाहिए। अब व्हेन टू टेक जो संवाद है कि कब लेनी है, देखिए कब लेनी है वो मैंने आपको बता दिया, खाने के बाद लेनी है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये सारी जानकारी आपको बहुत आसान भाषा में समझ में आ गई होगी। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो subscribe कीजिए और कोई भी तरह का आपका सुझाव कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं। अब मैं सुमन जायसवाल आपसे विदा चाहूँगी, अगली वीडियो में मिलूंगी, नई मेडिसिन की चर्चा करेंगे, किसी नई समस्या के बारे में बातें करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।